आंगल मैसूर संघर्स चार यूद्ध हुए हैं आंगल मैसूर के चौथा और अंतिम यूद्ध था 1799 में जिसमें टीपो सुल्तान की मृत्यु हुई और मैसूर जो सामराज था वो पुराना वाला जो ODR वंस था उसी के हाथ में दे दिया गया उसका एक छोटा सा बच्चा था मेरे खाल से दो साल का था उसी को सौप दिया गया ODR वंस को मैसूर सामराज सौप कर बात में ऐसा नहीं था कि वो अंग्रेजों ने ऐसी छोड़ दिया था साहयक संधी भी थोपी गया उसी पर लॉडड विलेजली था उस समय जो साहयक संधी का जनमदाता भी माना जाता है ओडियार वन्सपर अंत में जाके उसने साहयक संदी को थोप दिया साहयक संदी के पीछे क्या होनी कुछ कारण बताया था जो कारण आप लोगों को पता होना चाहिए अगर नहीं पता है तो याद रखना सबसे बड़ा कारण तो यही था कि यूरोप में नेपोलियन बनकपार्ट के प्रभाव बढ़ने की वज़ा से उसके डर से अंग्रेजों ने भारत में अपने आपको स्रक्षत महसूस करने के लिए यह सहायत संदी जैसी पड़ाली को अपनाने की कोशिश की अपनाया भी जिसके तहट उन्होंने साम दाम दंड भेद कोई अगर मान गया बात से तो ठीक है नहीं तो यूद्ध लड़तर उन्होंने छित्रों को हथी अंत में जाके 1834 में लगभग मेरे ख्याल से उसमें भारत का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल बन जाएगा तो इसमें भारत का गवर्नर जनरल को था मेरे ख्याल से भारत का पहला गवर्नर जनरल भी वही था नाम है उसका लॉर्ड विलियम बैंटिक जो कि सती प्रथा को सवाप्त करने के लिए भी जाना जाता है राजानाम महराय के साथ मिलकर काम किया थे इसने इसके समय में मैसूर सामराज का विले भी कर लिया गया अंतमें हला कि आज हम मराठा सामराज की शुरुवात करेंगे वो मराठा सामराज जो कि अपने परंपरागत युद्ध के लिए जाना जाता है मराठा सामराज उनका एक जो युद्ध का तरीका था वो था क्या उसको बोलते थे कौन सा युद्ध होता था उनका छापा मार जो लड़ाई लड़ते थे गुरिला युद्ध के लिए उसके जाने जाते थे और कई बार यह सवाल पूचा जाता है कि मराठा सामराज्ज के इस्थापत होने के पीछे का प्रमुकारण क्या रहा है तो उसके पीछे का प्रमुकारण क्या था तो पीछे का उसके प्रमुकारण ये था कि उनमें राष्टवाद की भावना मजबूत हुई राष्टवाद की भावना जगी उनकी भावगोली की स्थिती उनके सामराज्ज को इस्थापित करने में महात्पून भूमिका जैसा बेक्ती, उनका एक शासक वा जो मराथा सामराज, जनमदाता माने जाते हैं मराठा सामराज के बात करेंगे तो मराठा सामराज बड़ा लंबा चोड़ा एरिया में था मराठवाड़ा जिसको आज हम मराठवाड़ा विदर्व का चेतर बोलते हैं वो पूरा का पूरा छेत्र करनाटक के आसपास तब फैला हुआ छेत्र था जो इसमें मराठों के सामराज में आता था अरब सागर के पूरब से लेकर सत्पुड़ा के दक्षडी हिस्से तक फैला हुआ मराठो वाड़ा छेत्र जिसमें मुंबई, खांदेश, बरार, कॉंका यह सब शामिल है आज के समय, बरतमान समय की बात कर रहे हैं, यह मराठा शक्ति का केंदर हुआ करता था, 17 शताबदी में मुगलों के पतन की शुरुआत होने के साथ ही, जो सिलसिला स्वतंतर राज्यों की स्थापना के साथ शुरू हुआ था, उसमें सबसे अधिक शक्ति शाली राज्यों में थे मराठा, ठीक है, याद रखना, मुगलों के अंतिम समय में याद रखो, पतन का समय ना याद रखो, अंतिम समय में याद रखो, ठीक है, यह में याद रखना चाहिए और उसमें सबसे ज़्यादा शक्ति शाली जो रहे हैं, वो रहें अपने मराठ चलिए इसमें सबसे पहले बात करेंगे हम छत्रपति शिवा जी महराज की यह 1627 से 1680 के बीच में इनका समय रहा जन्म हुआ था 1627 में 1680 में इनकी मृत्ति हुई मराठों की बिखरी हुई सक्ति को एकत्रित करने के उद्देश से महराष्ट्र में यह बिखरी लिखा हुआ यह बिखरी है ठीक है यह हम सही करवाएंगे यह भी देखिए गड़बड़ हुगया है सक्ति को एकत्रित करने के उद्देश से महराष्ट्र में छत्र पतेश सिवा जी द्वारा सतंत राज की इस्थापना की गई इनका जन्म बात करें तो 1627 नौ मार्च का समय है दिन है सिवनेर एक जगा है वही पर इनका जन्म हुआ इनके पिता जो साहजी भोसले थे वो बीजापुर सुल्तान की सेवा में चार लाग की जागेत प्राप्त करके बंगलुरु के अधिनस्थ शासक हुआ करते थे इनके गुरु का नाम बात करें तो गुरु इनके थे कॉंडदेव और गुरु रामदास ये दोनों इनके गुरु थे उनकी पत्नी जो थी उनका नाम था साहजी भोसले अहमद नगर के सुल्तान के सैनिक भी रहे जो की बाद में अपनी योगता के अधार पर इनको पुने और सूपा की जागीर भी प्राप्थ हो गई थी अभी आप पूछेंगे सरीय तो आधनी बारत है तो आप मेडाइवल क्यों पढ़ा रहे हैं 1627 में की क्यों पढ़ा रहे हैं भी हम वो इसलिए क्योंकि माराथा सामराज को हम सुरू से ही देख लेते हैं मेडाइवल में नहीं पढ़ेंगा और क्या होगा ठीके न? अभी से हम देख लेते हैं इसको याद रखना इसे तो पुड़य और सूपा की जागीर इनको बाद में मिली कैसे मिली? योगता के आधार पर मिली? किसको मिली? साहजी भुसले महराज को मिली कहां से मिली किस्टे मिली आहमद नगर सुल्तान के द्वारा दी गए इनको सिवाजी के द्वारा 1646 में सबसे पहले बीजापुर पर आक्रमण किया गया सबसे पहला आक्रमण सिवाजी ने जहां पर किया वो था बीजापुर और उन्हाँ आप क्या किया आक्रमण करके तोरण का एक किला था उस पर इन्होंने अधिकार कर लिया फिर मावली मावली योद्धा थे इनकी साहता से इन्होंने सिंगगड बोलते हैं सिंगड का जो प्रसिध्ध नाम है वो है कौंडाना का किला जिसको बोल जाता है उस पर भी विजयप्रात की ठीक है और अपने अधिन कर लिया था 50 के दशक में पुरंदर 12 मती, 1650 के दशक में क्या हुआ, कि पुरंदर है, 12 मती है, चाकन है, तिकोना है, लोहागड़, इन सब किलों पर भी अधिकार किया, सिवा जी ने, 57 में बीजापुर की तरफ से मोगलों के खिलाफ यूद धलरते हुए, इन्होंने जुन्नों को लूटा, बीजापुर की तरफ से मोगलों की खिलाफ लड़े थे, ये, सिवा जी ठीक है, 1657 में, यूद लड़े, उसमें इधिमन क्या किया, जुन्नर को लूटा, अब इसी दवरान क्या हुआ, मोगलों में, उत्रधिकार का यूद शुरू हो गया, 1657 में ही लगभग मेर मरति हो जाती है, है न, अलगभग 2 साल तक चलता है, उत्रधिकार का यूद, ठीक है, उस यूद का लाव उठाकर इन्होंने कौंकड पर भी विजय प्राप्त कर ली, ये कई बार पूचा जाता है, जो उत्रधिकार का यूद दूआ है, साह जहां के मरतियों के बाद, उसम एक जिदा लला गया, किसके बीच लला गया, कौन जीता है, कौन हारा है, कहां पर जगा है, तो हम ये वो सारी चीजें पता होने से यह फिलाल हिस्ट्री का पार्ट है, तो सब हमेडावल में ही कवर करनेगे, 1667 में बीजापुर के शासक ने शिवा जी क्योंकि विस्तारवादी नीती ये समराजवादी विचारधारा के पोशक भी रहे हैं तो इनकी इस विस्तारवादी ये समराजवादी नीती से परेशान हो गया था बीजापुर के शासक नाम है आदिल शाह जिसका तो आदर साने एक अपने सरदार उसका सरदार हुआ करता था जिसका नाम है अफजल खान, अफजल खान का नाम सुना होगा आप लोएं, उसके नेतरत में एक सैनिक टुकडी भेजी, किसके लिए, सिवा जी को पराजित करने के लिए, परताब गड़ में हाला कि दोनों लोग मिले भी आपस में, परताब गड़ कहां, यूपी वाला परताब गड़ नहीं, वो गुजरात के आसपास पड़ता है, महराश्टों गुजरात के एरिया में आता हो, तो वहां पर दोनों की मुलाकात होती है, मुलाकात के बाद, वहीं पर अफजल खान की हत्या भी कर देते हैं, सिवा जी, ठीक है, सिवा जी उसी मिप्रत्य करते हैं, क्या बाखनाख उकनाख उसके पास रहती है, वो उसी से निकाल को मार देते हैं, उसे अफजल खान को, मुगल सासक औरंजेब के समय में दक्षण के गवर्नर नियुक्त हुए थे, साइस्ता खान, साइस्ता खान गवर्नर था, दक्षण था, किसके समय में था, और अंजेब के समय में था, याद रखना चाहिए ये बात हमें, और इसके महल पर आक्रमर कर दिया था, सिवा जी ने कब किया था, 1660, उन्हें पराजित भी किया, मुगलों के अधीन सूरत पर इन्होंने, मुगलों के अधी डच और अंग्रेज की कोठियों को किसी भी प्रकार की हानी नहीं पहुचाई थी, डच और कोठियां वहाँ पर स्वरक्षत नहीं हो सकता है, स्टेटमेंट के रूप में आपसे प्रश्ट पूच लिया जाए, सूरत पर किया गया 1664 में सिवा जी द्वारा हमला, हमले के ब कोठियों को पांच दिन तक लगाता लूटा गया, है ना, और सूरत नगर को लगातार चार दिन तक लूटा गया, जो मुगलों के छेत्र में इस्था, इस्थापित था, तो आपको पहला तो, पहला और दूसरा दोनों तो गलत हो जाएंगे, क्योंकि उन्होंने अंग्रे जय सिग और सिषाजी के भी जो संधी हुई है, मिर्जा राजा, जय सिग और की संधी होई है, ये सिवा जी की याद रखना ये बात, और हमारे ख्याल से और जय रोसिवा जी की भी कभी कोई संधी नहीं है, 1666 में पुरंदर की संधी हुई, जिसमें जय सिंfaat अिन झापर उन्हें कैद कर लिया जाता है और अंग जेव ने उनको कैद कर लिया और कैद करने की जो जगा चुनीगी वो था जयपुर भवन सिवाजी भी थोड़े से चालाक थे चालाक ऐसे थे कुछ चत्रवाई थोड़े स्दिखाए उनका एक सवतेला भाई था हेरो जी फरजंद नाम है उनका उनकी दोनों की शकल एक जैसी मिलती जुलती थी तो उन्हों ने अपने उस भाई को जेल में छोड़ा और फल की टोकरी योकरी में बैठ के उनके चंगुब से भाग निकले मुगलोग साथ हुब हुआ जो किले खो गए थे इंके सिवाजी के चींद लिए गए थे उनकी लों को फिर से इन्होंने वापस ले दिया उसमें से जुप कॉंडाना का किला था जिसको सिंगधण का किला कहते हैं उसको फिर से जीता है इन्होंने 1670 में ठिक है इसी में क्या हुआ है इसी के बाद इनको अपना राजय भिशेक भी करवाना था तो इनका राजय भिशेक करने के लिए बनारस बनारस के जो परसिद्विद्वान थे गंगा भट की देखरेक में 16.74 में 36.3 priority सिवाजी महाराज के का राजय भिशेक हुआ वो भी रायगढ़ में हुआ आपको पता हूँ जे रायगढ़ में इनका हुआ है राज़ा भिशेक और छत्रपती की इन्हों ने उपादी धारण की यहीं से यहीं पर ये छत्रपती बन जाते हैं छवहत्र में क्या हुआ खाची के निश्चलपुरिक गोष्वामी द्वारा फिर से इन्होंने अपना राज़ा भिशेक करवाया पहली बार इन्हों करवाया चवहत्र में जाके किससे गंगा भठदारा जो कि काशी के प्रसिद विद्वान हैं दूसर दूसरी बार जब हिन् इस समय एक यूरोपीय था नाम है जॉर्ज ऑक्सान डेन जो इस समय राज़ा भिशेक के दौरान मौझूद भी था साथ में इसके बाद दक्षण भारत की राजधानी इन्होंने अपनी जो राजधानी थे दक्षण भारत की उसे जिंजी को बनाया जिंजी का किला आप सुरक्षत किला था हूँ जिंजी का किला ऐसा माना जाता है कि उस पर हमला हमला जल्दी नहीं हो तो बहुत सेफ जगे पर मवजूद था हूँ इनका संगर फिर अभी सीनियाई सीधियों से जंजीरा टापू के लिए भी हुआ ठीक है अभी सीनियाई ऐसा भी हो सकता है एक प्रशना आजाए कि अभी सीनियाई सीधियों से जंजीरा टापू के लिए किसने संधर्श किया तो उनका नाम आ जाएगा है छत्रपति शिवाजी का ठीक है यह बात हमें याद रखने चाहिए इसमें यह सफल भी नहीं रहे फिला जदना सरकार कहते हैं कि मैं सीवाजी को हिंदू प्रजाति का अंतिम यह जदना सरकार यह भी थोड़ा सा गड़ पर है हिंदू प्रजाति का अंतिम रशनात्मक प्रतिभास संपन व्यक्ति और राष्ट निर्माता मानता हूं ऐसी संग्या द कर लेते हैं सीमें शीरस्पर स्थापित छत्रपती वाला प्रसासन ज्यादत दक्ष्ण राज्यों मुगलों की प्रसासनPod से प्रभावित थ SS Dark और मुगलों की प्रसासन ऱिंग प्रसाइब रखार यह बात रहें तो यह फ्रतु उत्तरदाई ये बात आपको याद रहने चाहिए पृधानय अधिस कौन था सेनपती कौन था प्रभद संपनरंकुस को सासक भी था ये अंतिम कानुन निर्माता भी होता था पेश्वा या पर्दान यह या परधान जो होता पेशवा, फिर तीसरा है अमात्य, अमात्य जो है या फिर उसको मजूमदार भी बोल सकते हैं, ये कौन है, ये वित्थ और राजा समंत्री था, जो कि आय और व्यायक, आय वेके सभी लेखों की जाच करता था, और साथ में मुहर लगाता था, ठीक है, दो वो सरकारी पत्रिय दस्ता बेज है, उस पर राजा की मुहर लगती थी, उस राजा के नीचे लगती थी, पेशवा की मुहर, अमात्य के मुहर कहा लग रही है, आय वेके सभी लेखों की जाच करने की बाद, उस पर मुहर लगायार भी ये ये सही है, कुछ गलत इसमें नहीं है, ठीक है, ये अ राजा के दैनिकार है और दर्वार की प्रतिदिन की कारवाहियों का विवरार रखने का काम करता था वातिया नभीस या फिर मंत्री दबीर या सुमंत्र कौन था दबीर या सुमंत्र जो होता था विदेश मंत्री होता था इससे समझे कई सारे प्रश्म पहुंचे जाते हैं अप्रोगे मST न करता है कि टोड़ा सध्यान रखने अपने को सेना पति जिसको हम बोलते सरैंनौबत को यह पिल्ट रख रखा भर्ख्रा कि करता था सेना का संगठन और रसद का प्रबंद भी करता था कौन सेनापती जिसको हम सरे नौबद भी बोलते हैं एक है पंडित्राव पंडित्राव कौन भई पंडित्राव बिद्वानों और धार्मेक कारें के लिए दिये जाने वाले अनुदान का दाईत तो निभाता था नियाधीश कौन था नियाधीश राजा के बाद दूसरा मु या मुण्सी जो जिसको बोलते हैं पत्त्राचार लिपिक भी बोलते हैं एक है यह क्या करता था अगा कि यह इस चित्नी यह मूं सी जो 15 चाल्लिपिक होता था यह लिखा पढ़े का काम करता हि każजो डूं कि संचित अंचित करता था जो लेखे होते था को इक्ठा करके रखने का सिवा जी के इस अश्ठ्पधान में पंडत रा और ज्याय या धीश इन दोने के लाबा शब grupos अपने साइनिक और आसाइनिक कर्तव्यों के प्रती साइनिक कमान भी समालनी पड़ती थी इन्हों ने क्या किया जागीर प्रथा को समाप्त किया था शिवा जी ने जागीर प्रथा को समाप्त कर अपने अधिकारियों को नकद वेतन देना शुरू किया था नाम क्या है श्रिवा जी ठीक है ये भी आज़ रखना अच्छा ये सेना है सेना का क्या मतलब होता था सेना भी क्या प्रकार की होती थी ठीक है सेना में देखे दो प्रकार की है एक तो नियमित इस थाई इन सब के अलावा मुखरूप से पैदाल घुरसवार सेना रखी जाती थी ठीक है और इसमें घुरसवार के अंतरगत आते थे बरगीर जैसे क्या बोलते हैं उसको पद सोपान एक परकार से समझे एक टुकड़ी जो होती थी टुकड़ी एक टुकड़ी पचीस अस्वारोही के बराबर एक हवलदार पचास घोड़सवार के बराबर ठीक है और एक जुमालदार जो होता था पांच हवलदार के बराबर होता था एक हजारी कौन होता था दस जुमालदार के बराबर होता था एक पंच हजारी किसके बराबर होता था पांच हजारी के बराबर होता था पांच पांच हजारी के बराबर होता था पांच पांच हजारी के बराबर होता था ठीक है यह थोड के मामले में बात कर रहे हैं सबसे बड़ा हुआ सरे नौबत और सबसे छोटा कौन हुआ अश्वार ओई ठीक है इतना भाई यार रखना है ठीक ना सरे नौबत संपूर्ण घुरसवार सेना का प्रधान होता था दो जो सेना होती थी वो दो कमान में बटी हुई थी सिवा जी कि अंतरगत सेना होते थे बाद में खेती होती करने लगे दक्कन का जो विद्रों हुआ था दक्कन का विद्रों 1875 वाला कि उसमें नायकों का ही तो मुझ रोल रहा है ना है ना अभी भी पढ़े थे फिर से नहीं बोलोगे कोई मत बोलो सबके सबाई से रहों गुम अपना बल्टेक्स है कि हम तो समाधी लगा ही रहें तुम लोगों के लिए चिंता मत करों गादा हाट राजस्प्रशासन क्या है राजस्प्रशासन कैसा था मलिक अंबर द्वारा अपनाई गई रयत वाड़ी व्यवस्था पर आधायर शिवा जी द्वारा अपनाई गी रयत वाड़ी मतलब क्या होता है रयत वाड़ी का मतलब होता है कि किसानों के साथ जैसे अंग्रेजों का जो रईयत वाड़ी बंदोबस्त रहा है वो क्या रहा है उन्होंने सीधे-सीधे किसानों से मेल जोल बढ़ाया उन्होंने सीधा बोला किसानों से कि भाई आप लोक है जो भी राजस्व होगा सीधे हमें देंगे किसानोंने सीधे स और संपरक्साद लिया कि rifising यहीं काम हो था रहे यहात वाड़ी में और रहे पोड़ा को दर्था को रहेत वाड़ी ब्यवस्था जो थी दक्षण भारत में रहेत वाड़ी ब्यवस्था को अपनाने का प्रमुक कारण ये था कि दक्कन छेत्र में कोई ऐसा जमीनदार वाला सिस्टम नहीं था दक्षण भारत में कोई जमीनदार प्रता नहीं थी कोई जमीनदार नहीं था इसलिए वहाँ पर रहेत वाड़ी ब्यवस्था को अपनाने के पीछे प्रमुक कारण क्या था एक चीज तो यह पता होना चाहिए दूसरा यह भी पता होना चाहिए कि रहेत वाड़ी ब्यवस्था के प्रमुक विशेश्था क्या थे अब वो प्रमुक विशेश्था यही थी ठीक ना कि किसानों को का संपर्क सीधे सीधे सरकार से साधा गया बिचवलिये का कोई काम नहीं रहा हलाकि बहुत सफल ब्यवस्था नहीं मानी जाती है बाद में हम क्या पढ़ते हैं जब ना 1875 का दंगा पढ़ते हैं दक्तन विद्रोह पढ़ते हैं 1875 का तो उसमें हमें बात साफ साफ नजर आ जाती है कि इस दंगे का इस विद्रोह का प्रमुक कारण में से एक यही है कि रहियत वाड़ी विवस्था को उन लोगों ने पसंद ही नहीं किया क्यों नहीं किया क्योंकि लोगों की जमीने चिंती चलीए नायक लोग किसान थे पहले सैनिक थे हुआ करते थे बाद में किसान बन गये उनकी जमीन चीनी जाने लग गई ठीके ना तो अठासुप चेतर में विद्रोग के रूप में सामने आ गया जिसको हम दक्कन विद्रोग केते हैं और दिक्कर दक्कन विद्रोग खास करके महाराश्च्छत्र में ही हो रहा है पश्च्मी छेतर भारत का है यह भी याद रखना तो इनके जो ब्यवस्था रही भूराजस ब्यवस्था वो मलिक अंबर के ब्यवस्था जैसी रही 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 तवाड़ी ब्यवस्था पा आधारित रही इन्ही के निर्देश पर अन्नाजी दत्तों ने क्या किया 1679 में एक बिस्तृत भू सरविक्षण भी करवा लिया अन्नाजी दत्तों नामें का 1689 का समय है भू सरविक्षण करवाया नई राजस प्रडाली को निर्धारित किया किसी भी बाहरी शक्त के आक्रमर से सुरक्षा करने के बदले में वसूल किया जो धन इन्होंने जो टैक्स वसूला उसको बोले चौथ चौथ मतलब एक ऐसा साइन कर जो की विजित छेतर के कुल उपाज का एक चौथाई हुआ करता था इसके बारे मियाद रखने ये प्रस्न पूछा भी जाता है तो आप लोगों को ये पता होने चाहिए कि ऐसा क्या है इसमें चौथ को मतलब क्या है एक ऐसा साइन कर था जो की विजित छेतर के कुल उपाज का एक चौथाई हुआ करता था जबकी मराठा आक्रमर से बचने के लिए आसपास के राज्यों द्वारा मराठों को दिया जाने वाला जो टैक्स होता था उसको बोलते से थे सरदेश मुखी सरदेश मुखी क्या था कुल इंकम का दस परसंट सरदेश मुखी के नाम पे आप पडोसी राजी क्या करते थे अपनी सुरक्षा को सुनिश्चित करते थे अपने छेत को सुरक्षित रखना चाहते थे किसे मराठों के भै से मराठों के लूट पार्ट मराठों के आक्रमर स सुरक्षत रखने के लिए उन्होंने सरदेश मुखी जैसे टेक्स पे किये और चौथ क्या था चौथ एक ऐसा कर रहे एक सायने कर रहे जो विजित छेत्र के कुल उपज का एक चौथाई हुआ करता था तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि हमेशा सरदेश मुखी चौथ कर से अधिक हुआ करता था था तो बात सही होगी ना कि क्या रोली कि गुड़िया कि एक चौथ एक चौथाई है और टैक्स यू शर्देश मुखी है वह एक बटा दस है तो सरदेश मुखी जादा है चौथ जादा होगा प्रशासन की बात करें वर्तमान का जो तहसिलदार हुआ गाउं में के आपराधिक मामलों की सुनवाई करने वाला पटेल जो है आज का तहसिलदार है आज के समय जो तहसिलदार होते हैं वो उसमें पटेल हुआ करते थे वो क्या करते थे गाउं के आपराधिक मामलों की सुनवाई करते थे ठीक है करने वाला है पटेल सिवा जी के उ उत्राधिकारी इनकी उत्राधिकारियों में 1689 के बीच गद्धी पर बैठे संभाजी महाराज ने उज्जयन के कभी कलश के माध्यम से अपना राजा भिशेक करवाया 80 स Saudi की बीच में रहे इनकी पुत्र हैं संभाजी महाराज नाम है इनका इनका जो राज्या भिशेक हुआ वो उज्जयन के कभी कलश नाम है इन्होंने ही इनका राज्या विशेक किया और औरंग जेब के विद्रोही पुत्र जो थे अकबर उनको सरण भी दिये कौन संभाजी महराज ठीक है वो अकबर नहीं यह अकबर प्रथम हो जाएगा ठीक है याद रखना औरंग जेब का लड़का है विद्रोही पुत्र बाद में आओरंग जेब के सेनापथी मुकर्रब खां के द्वारा कभी कलस और सम्भाजी को गरभतार कर करके उनको मार दिया था सत्रासो से सत्रासो साथ के बीच में मराठा राजवन्ष की सुरक्षा के तौर पर ताराबाई ने शासन सत्ता संभाली जो की एक योग महिला भी थी ताराबाई के बारे में आद रखना है ये कई बार इनके पूशा भी गया है इनके नेतरत में, तारबाई के नेतरत में मराठों की शक्ती दिन प्रति दिन बढ़ती गई उसके बाद जब औरंग जेब की 1707 में मृत्ति होती है तब मुगलबाज शाह बनता है बहदूर शाह प्रथम बहदूर शाह प्रथम ने क्या किया? साहु जी महराज को कैद से रिहा कर दिया साहु जी और तारबाई के बीच में 1707 में युद्ध लड़ा गया साहु जी और ताराबाई के बीच में कौन सा युद्धाई है खेडा का युद्ध भाई इसमें ताराबाई पराजित हो गई और साहु जी महराज जो थे वो छत्रपती की उपादी धारण कर गर्दी पर बैठ गए 1707-49 के बीच में मराठा सत्ता पर साहु का ही शासन रहा लेकिन इस दावर में पेशवा की शक्ती में भी बरादी होथी की ऐसा नहीं बोल सकते कि केंद्रित शासन ब्योस था इस समय साहो के ही हाथ में रही राजा थे लेकिन पेशवा ने भी अपनी शक्ति धीरे धीरे बढ़ा रखी थी पेशवा के शक्ति भी बढ़ती गई 17-13 में बाला जी विश्वनात को पेशवा के पतपर बैठाया गया था बाला जी विश्वनात इनका नाम जरूर याद रखो चिकें बाला जी विश्वनात को पेशवा के पतपर बैठाया गया इसी के साथ पेशवा का पत जो बना वो बन गया वनसानुगत चीक है भी या याद रखो बाला जी विश्वनात के पेशवा बनने के साथ ही पेशवा का पत बन सानुगत हो गया और धीरे धीरे बाला जी के उत्रादिकारी मराठा राज के वास्तविक शासन बन गये और छत्रपती जो रहा वो नाम मात्र का शासक बनकर रह गया था एक तो प्रस्ण यह बन जाएगा कि प्रथम पेशवा कौन है तो नाम है बाला जी बिश्वनात दूसरा प्रस्ण बन जाएगा कौन से पेशवा के बाद पेशवा का पद वन सानुगत हो गया तो नाम है बाला जी बिश्वनात ठीक है यह तरफम को याद रखना है पेशवा के समय में मराथा सामराज कैसा रहा यह आगया modern history पेशवाओं के समय में मराथा सामराज की शक्तिका फिर से उतकर शुआ 1713 से 1720 के बीच में प्रथम पेशवा बालाजी विश्वनात के समय में ही मराथा इतिहास में एक नई यूग की शुरुआत होती है ठीक है इसके बाद का जो समय आया वो पेशवाओं का ही समय रहा बालाजी विश्वनात की बाद का जो मराथों में समय रहा वो मराथों का काल दिल्ली की संधी होती है और इसे मराठा इतिहास का मेगना काटा किसको कहा जाता है तो बाला जी विश्माथ को मराठा सामराज का दोसरा संस्थापक भी माना जाता है 20-40 के मद पेशवा रहे बाजी राव पर्थम ने मराठा सामराज के विस्तार के लिए उत्तर दिशा की और बढ़ने की नीती का सुत्रपात किया तो सामराजवादी नीती का पोर्षक ये भी हो सकता है माना जा सकता है तो नाम है बाजी राव पर्थम और इन्होंने माराठा सामराज का विस्तार किया किधर किया तो उत्तर की तरफ इन्होंने किया उत्तर दिशा में माराठा की पता का कृष्णा नदी से लेकर अटक छेतर तक फहरा दिया इसने यही बाजिराव पर्थम ने मराठों की पता का कृष्णा नदी से लेकर अटक छेत्व तक फहरा दिया। बुंदेल खंड की विजे के उपलक्ष में पेशवा के सम्मान में छत्र साल ने एक जस्न का आयोजन किया। बुंदेल खंड जब विजे हुआ था यही बाजिराव पर्थम ही किये थे तो इनके विजे के उपलक्ष में पेशवा के सम्मान में ही एक छत्र साल हैं। कि उन्हों ने जस्न का आयोजन किया। और यहां पर पेशवा पर हमला हुआ। और उस हमले में इनकी जान बचाई थी राज मस्तानी ने oh उन्हें मस्तानी ने बाओर मस्तानी बाश्राव मस्तानी बाजोंतो न उसने इनकी जान बचाई an actually Philip सबसे प्रियकॉन होगा वही वह जाएंगे उनकी हना जान बचाने वाला जो होता ना मारने वाले से ज्यादा अच्छा माना जाता है ना उसे प्रेम भी बहुत होता है तो इसके बुंदेल खान तैसमें जंजीरा साइटिसमें भुपाल के युदमिन निजाम को हराया पर आकरमड हुआ विजय के दुरयी सराइकी संधी भी नियुक्त कि 179 पर गुज़ात पर अकमड हुआ उस पर भी विजय प्राक्त की तो आपसे करम भी पूच़ा जा सकता है बाजी रहा पर ठम के आकरमड का क्रम काल क्रम क्रोन लाझ कल और्डर में बोलते हैं सही कार्प्रम सजाओ तो आपको सजाना पड़ेगा बुंदेल खांड जंजीरा भुपाल गुजराद ऐसी करके ठीक है सतर सो चालिस से एक सट के बीच में बाला जी बाजी राओ पेशवा बने चालिस से एक सट के बीच में कौन रहा बाला जी बाजी राओ ये नाम भी याद रखना भई इन्हें बोलते हैं नाना साहब सतर सो चालिस से एक सट छत्रपती राजाराम दितिया और बाला जी बाजी राओ के बीच 50 में संगोला की संधी हुई जिसके तहट अब वास्तविक शक्तियां पेशवा के पास आ चुकी थी किसके किसके बीच में संधी हो रही है छत्रपती है राजाराम दितिय बालाजी बाजिरा के बीड़ जो संधि हुई उस संधी का नाम है 1750 में संगोला की संधी इस संधी में क्या किया गया वास्त्रिक सक्ती दे दी गयी पेशवा को इस संधी के अंद्रोप राजी के सभी प्रमुख विभाग छत्रपती से पेश्वा को सौप दिये गए इस संधी का बड़ा महत्र रहा है छत्रपती राजी का संबैधानिक प्रधान बन कर रहे गया माना गया ऐसे था क्या सतारा में निवास की ब्यवस्था हुई यहाँ पे एक यूद्ध है पानिपत का तीसरा यूद्ध 1761, 14 जन्वरी खिचडी का दिन है यूद्ध लड़ा जा रहा है दिल्ली से लगवग 60 मिल की दूरी पर मराठा सामराज और अफगानिस्तान के आहमर्शाह अब्दाली या आहमर्शाह दुर्रानी इनके बीच में तीसरा यूद्ध होता है पानिपत का इसमें दुवाब के रहिला अफगान नजिब दौला अवद के नवाब सुजावद दौला ने आहमर्शाह अब्दाली का ही साथ दिया था ठीक है ना अहमर्शाह सुजावद दौला अवद का नवाब है और दूसरा कौन है रहिला अफगान है दौब का रहने वाला नजिब दौला इन दोनों ने क्या किया अहमर्शाह अब्दाली का साथ दिया था मराठे इस समय अकेले ही लड़ थे यह इसमें क्या हुआ ना कि जो इस समय नेत्रत दे रहा है थे वो एक अभी बच्चा टाइप को बोल सकते हैं कोई यूद का उनको ग्यान भी नहीं था यूद का कोई अनुभव भी नहीं लिया था उन्होंने कोई सारे कभी कोई यूद भी ने लड़े पहली बार मराठा जो थे वो उनके उपर भरोसा करके निकल गए थे लड़ाई करने सदा सिवरा भाव नाम हूं का यह राजते में जाते हुए भी गुजरात में भी लूट पार्ट मचाई राजस्थान में भी लूट पार्ट करते हैं यह पहुँचे थे पानिपत के छेत्र में हाला कि लड़ाई इनकी नहीं थी लेकिन समय ही था कि लड़ाई हो ही गई दोनों ने एक दूसरे के छेत्र को प्रतिबंधित कर दिया एक दूसरे के छेत्र को रोकने की कोशिश की पहले इन सब की मुलाकात कहा होती है पंजाब में एक जगा है जिसका नाम है उसका नाम क्या है रूप नगर ठीक है रूप नगर के आज पास में इन दोनों की एक बार मुलाकात हो जाती है लेकिन निकल जाते हैं अपना बच बच आके होना से लेकिन फिर से पीछा करते हैं अब ऐसा लग रहा हो सकता है कि भाई वो चले गए होंगे चलो चलते हैं या यह लगा हो या फिर हो सकता सही में पीछा किया हो उन्होंने जो भी रहा हो लेकिन पीछा करते हुए यह दोनों के दोनों एक दूसरे के आगे पीछे ही रहे मौका यह हुआ कि दोनों लोग नदी के इस पार उस पार चले गए थे मेरे खास से इस समय जो नदी थी सतलज यह ब्यास नदी थी में था से पंजाब वाली बात है तो वहां पे दोनों अपना एक दूसरे किनारे पही आए लड़ाय वड़ाय वहां नहीं होती है लेकिन यहां पानित पतवाले छेत्र में आसपास यहां पहुँचते हैं और फिर क्या हुआ घेरा डाल दिया जा पहुचा सकता कोई उनको रसद नहीं पहुचा सकता क्या हुआ कि यह लोग ज्यादा रसद तो लेकर निकले नहीं थे मराठें फिलाल जब तक टाकत रही तब तक अपना जहलते रहे रसदाना बंद हुआ खाना पीना कहां स्खाएंगे तो इनमें कुछ लोग ऐसे भी रहे जो भूख से भी बिलख रहे थे तो उसमें से कोई एक व्यक्ति था सदाशुरा भाव से बोला कि भाई भूखे मरने से अच्छा न लड़ाई करके मर जाते हैं ऐसा उन्होंने बोला तो सदाशुरा भाव को ये बात थोड़ी से अच्छी लगी क्योंकि महराठों का जो तरीका था वो यही था कि लड़ाई के लिए जब उठे अपना लड़ाई स्टार्ट हुई लोग क्योंकि भूखे भी थे प्यासे भी थे प्यासे तो हो सकता भी ना भी रहा लेकिन भूखे तो थे भूखे पेट कितना लड़ाई करेगा कोई लड़ाई चली कुछ समय तक क्योंकि अहमद साहब दाली के पास कोई दिक्कत नहीं थे क्योंकि वो इस तरफ था दिल्ली के तरफ पहुंचाओगा था सेना में लड़ाईयां हुई लड़ाई के बाद सेना में थोड़ी सी भगदड़ भी मची भगदड मचने के बाद मेरे ख्याल से ऐसा बताया जाता है कि मौके पर उस इस्थिती को समहाल लिया न साथ दाली में अपनी उस इस्थिती को समहाल भी लिया इन सब को लगा कि अब हम जीत गए माराठों के लग गया लेकिन पतानी पैत्रा फिर कैसे बदला कि सारी का सारे सानी फिर वापस आ गए इन सबको अच्छे से घेरा और घेर के यह सिबकी लडाई मेरे क्यास महीनों एकाक महीना तक चली थी लगातार चली थी लडाई इनकी लंबी चोड़ी लडाई हुँ थी घेरा डालना लडाई करना सब एक दो महीने का खेल रहा लंबा चोड़ा खेल रहा है अंत में मराठों की हार हुई एमसाबदाली बिजय घोसित हुआ और सदा शिरुआ भाव वहीं पर लडाई करते भी मारे गए अच्छिन हलकी बहुत सारे लोग मारे गए थे इसमें एक व साफ्री मेरे ख्यास नाम हुनका वह जाके महाराश्ण पहुंचते हैं तो वहां पर वह कुछ हैसी बात बताते हैं कि कोड़ वर्ड में बोलते हैं सारी बात कि क्या है कि मतलब इतने मोती बिखर गए हैं और इतने हीरे हमारे तूट चुके हैं इस तरीके वह पूरी कहानी गड़ते हैं अभी देखिए इसमें अगर होगा तो पता चलेगा रोहिले के घुरसवार सेना है यह सी लिखा हुआ सेना है और तोप खाने जिन्हें ये दो नाम याद रख लेना अरे भाई ये सेना है ठीक भाई अफगान और रोहिलों की घुरसवार सेना तथा तोप खाने तोप खाने का नेत्रत कौन कर रहा था नाम है जुबरक और जजाईल सॉरी तोप खाने जो थे ना उनको जुबरक और जजाईल कहते थे ठीक है इसका नेत्रत किस ने किया एहमद दुर्रानी और नजीब उद्दौला नजीब उद्दौला का उन है अपना रोहिला अफगान ठीक है दोआप छेत का रहने वाला ठीक है इन दोनों ने तोप खा गुर्सवार सेना को परास्त कर दिया गया ठीक है फ्रांस से इसी और ने भी कुछ मदद रत की थी इनकी फिला है योदिकी प्रिष्ट तूमी देख लेते थोड़ा सा इस पानी पत के तीसरे योदिकी प्रिष्ट भूमी क्या रही है पेश्वा बाजी राग के गुजरात मालवा पर नियंतरन कायम करने के बाद मुगल सामराज की पतन की सिती में मराठा सामराज अपना तेजी से विस्तार कर रहा था इधर मुगल सामराज पतन की और बढ़ा रहा था ये मराठा सामराज अपने आपको बढ़ा रहा था 1737 में बाजी राव दितिये दौरा बाजी राव दौरा दिल्ली से बाहर मुगलों को हरा कर दक्षणपूर की मुगल प्रदेशों के अधिकांस भागपत कब्जा कर लिया किसने किया बाजी राव ने ठीक है दिल्ली पर जिससे मराठों का सीधा टक्रा अहमद दौरानी के साथ हो गया यह मरातनी मराठा है इनका टक्रा अहमद दौरानी के साथ हुआ रोहिला वाला जो अफगान है ना मेरे क्याद से नहीं यह अहमद दौरानी को यह हो ठीक है फिर 1769 में पश्टून पश्टून एक जंजाती है ये पश्टून सही लिखा गया है ध्यान रगने ये आधास्षा हो जाएगा 1769 में पश्टून जंजातीयों की मदद से पंजाब में छोटे मराठा सरदारों के खिलाब करवाई में लापराप्त होने के बाद भारतिय साहयोगी को साथ मिलकर मराठों के खिलाफ ग्यापक गठबंधन में गांगा के दवाब के रोहिला अफगान भी इसमें शामिल हो पश्टून जंजात इनकी मदद से क्या हुआ छोटे मराठा सरदार जो पंजाब छेतर में अपना सासन सत्ता चला रहे थे उनको क्या किया गया उनके खिलाफ का रवाई की गई क्यों सामिल था रहीला अफगान जो आपका दुर्रानी कर के नाम है एहमध दुरानी और नजीवुत दौला और साथ में ये एहमध दुरानी ये दोनों लोगं मिलके ये जो करवाई की थी मराठा की खिलाब उसमें उनको अपनाब भी मिला था फिलाल उसी लाव के चलते ह क्या हुआ कि अब माराठों के हाथ से पंजाब निकल चुका था इसी बात का बदला लेना था माराठों को उसी बात को लेकर वो लोग अपना इधर बढ़ रहे थे हाला कि माराठा और अफगान दोनों ही सुजावत दौला को अपने अपने सिविर में सामिल करने की कोशिश क किये थे या गठना माराठे भी चाह रहे थे कि सुजावत दौला जो है ना हमारे सिविर में आ जाए अफगान भी चाहरा था जो आया हुआ था अमसाबदाली वो भी चाहता था कि सुजावत दौला हमारे सिविर में रहे लेकिन अंत में सुजावत दौला ने क्या किया अ वो यह कि सुजाओद दौला के समर्थन के बीना मराठा सरधर्स मराठा जो थे वो अपना संघज जारी रख सकते हैं या नहीं इस बात पर संदे होने लग गया क्योंकि सुजाओद दौला को मिलाने की कोशित दोनों लोग हैं कि मराठे उसमें आसफल रहे सफल हुए अफग लेगी इस बात पर संदे होने लग गया कि दोनों से नहीं पानीपत के आसपास रहकर एक दूसरे की घेरबंदी लगभग दो महिने तक जारी रखी थी इस दावरान दोनों से नहीं ने एक दूसरे के आवश्रक आपूर्ति को बाधा पहुचाने की कोशिश की लेकिन अफ पहुंच रही थी खाने पीन एक सामान जो पहुंच रहा था वो सब पूरी तरह से रोग दिया गया कि 1760 आते आते मराठा शिविर में मवेशी भी मरने लग गए और स्टाइनिक भी मरने लग गए कब तक भूखे पेट रहेगा कोई मराठा से ना नाया किस्समे सदा सिवर भाव हैं भाव सब्द है यह थोड़ सा याद रखना मराठा परमुखों ने भूख से मरने की बजाए युद्ध में मरने की इजाजत मांगी और यह लडाई जो है कई दिनों के चलती रही है ठीक है यह वही बाद बता रहे थे जिसमें लगबद बेढ़ लाख सैनिकों को सामिल किया गया अंतता इसी उद्ध में मराठा पक्ष की हार हो गई मराठा पक्ष पराजित हो गया पानीपत के सभी योद्धों का मूल कारण क्या था देखो ना तो अहमर्षा अबदाली का मराठों के साथ कोई संगर्ष था ना मराठों का अहमर्षा अबदाली के साथ क है तो कारण था दोनों नहीं चाहते फिर भी लड़ाई करने पड़ी लड़ाई करने का मुख्वकारण था क्योंकि अब माराथे जो है न कोगी अब मुगल सामराजम पतन के ऊर धर बढ़ रहा है इनको भी लग रह था अब भारत पर दिली पर तो किसे क्सी ने पढ़ेगा ना मुगत्सामराज नहीं रह गया उस लाइक तो तो मराठे क्या किये वो दिल्ली का सपना देखने लग दिल्ली में हमारा राज चलेगा आपको थोड़ी दिर पहले पढ़ाए कि इन्हों ने उत्तर की और कूच किया उत्तर के छेत्र पर छेत्र की और यह प्रेशदार भी कहा जाता है अगर कोई भी आकरामक दिल्ली पर कबजा करना चाहता है तो उसको पानीपत के रास्ते से ही गुजरना पड़ता है यह एक मुख कारण रहा इसका नहीं तो इन दोनों की कोई रंजिस आपसी रंजिस नहीं थी ठीक है पहली चीज़ अब जो पानीपत के रास्ते उनकी लिए दो रास्ते एक तो है खैबर दर्रा और दूसरा है पंजाब का रास्ता है खैबर गोमल बोलन ऐसे दर्रों का नाम सुना होगा आप लोगों ने तो खैबर दर्रा और पंजाब से ही ओकर इनको जाना पड़ता था पानीपत के तीनों युद्ध का विवाद पानीपत शहर कभी नहीं रहा हमेशा याद रखना पानीपत युद्ध जो हुए हैं तीन युद्ध है ना प्रत्थन देती है और तेती है युद्ध ये तीनों युद्ध के लिए पानीपत शहर कभी जिम्मेदार ही नहीं रहा क्योंकि उसके जिम्मेदार था दिल्ली ऐसा भी एक बार मिर्ख्या से प्रश्ण आया हुआ यूपीस्सी में पूछा गया है क्या कारण रहे क्या कारण रहे कि इतनी जंजू लडाईयां पानीपत के मैदान में लड़ी इसका कुछ कारण रहा होगा कि फिलाल भी उसके बात करेंगे बाद में अभी रहे हैं कि अभीनेरा इस यूद में मराठों की हार का प्रमुक कारण था सदा शिवराव भाव का उत्तर के उत्तर भारत के युद्ध का अनुभों ना होना वो सदा शिवराव भाव को कोई ऐसा अनुभों नहीं था फिर जाटों की संधी को स्विकार नहीं जाटों ने इसकी संधी को स्विकार भी नहीं किया मराठों के संधी को तो मपराठों केहर का परोंक कारण एक तुबही सधश्यू राव-भाव का एक नया नमेलत चेहरा होना कि उनको इसका अनभो को भी परिशान कर रखा था इस वज़ा से कई सारे इस्थानिय राजा भी मराठों पसाथ नहीं देए यह कुछ कारण रहे हैं पानी पत्वे मराठों के हार का जहां मुगल सामराज के पतन के बाद मराठा प्रभाव शाली होकर उभर रहे थे वहीं बालाजी बाजी राव की मृत्ति के बाद मराठा दरबार जो था आंतरिक सडियंत्र का के अंदर बन गया बाला जी बाजी राव की मृत्य को बाद ऐसे इस्तिती हुई है कि माराथे तो मुगल सामराज तो पतन के और बढ़ रहा है लेकिन माराथा सामराज भी सेफ नहीं है क्यों नहीं क्योंकि वहां पर जब बाला जी बाजी राव की मृत्य हुई तो पूरा का पूरा माराथा सा तको समात कर देना चाहिए मराठों पर निगा थी पिर भी अंग्रीजों को जा शर्चा निपर्पर्ड कर दिया कई नाना फढ़नवीश के नित्रत वाले मराठा सरदाराओं ने क्या किया माधाराओ नेर नाराण को पेशवा घोसित किया घोसित ही नहीं किया एक बारा भाई परिशद का गठनी कर दिया माधाराओ का एक चाचा है जिसका नाम है रगनात राओ रगनात राओ जो था उफ बार क्या करेंगे इसमें हमारी कुछ डाल गलनी चाहिए थी लेकर नहीं गली उसकी तो रगनात राव पूना छोड़के भाग गया बंबई बंबई गया कहां अंग्रेजों की सरण में बोला भी हमको बचाओ ठीक है लड़ाई वड़ाई कर लेते चलते लड़ाई करेंगे तो कुछ नो कुछ आपको मिलेगा भी अब क्या मिलेगा तो वही बताएगा सुरत के संदी लेकिन किया था लड़ाई से पहले सुरत के संदी कर लिया मजबूर होकर मुंबई भागा रगनात राव अंग्रेजों की शरणली और नाना फड़न 20 के नत्रत में मदद मांगी अंग्रेजों की जो की आंगल मराठा युद्ध की प्रश्ट भूमी तैयार हुगे जिसके चलते हैं आंगल मराठा युद्ध तीन हुए हैं 75-82, 83-5, 88-78-78, पहला आंगल मराठा युद्ध है मराठा दरबार के आंतरिक संघर्ष शुरू होते हैं अंग्रेजों को मराठा संघ में हस्तक्षेप करने का आवसर मिल गया अच्छा यहां तक बताओ कोई दिक्कत है आप लोगों को यहां तक कोई समस्य किसी को रोली नहीं है गोडिया आपको ठीक है जब नहीं तब बात के तुम तब चलते हैं आगी पानी पत के युद्ध का मुख्यकारण क्या था यह पानी पत का युद्ध मराठे जो हार गए उसका प्रमुखकारण क्या था उसके कुछ प्रमुखकारण रहे हैं कुछ रहे हैं कि नहीं रहे हैं लिखते लिखते वह कि नहीं सब लोग हैं बस कथा चल लए भाई यह संदा है हम मराठा दरबार का आंतरिक संगर्ष शुरू हुआ इसी में क्या हुआ अंग्रेजों के एक मौका भी मिल गया यह चलो हस्तक्षिप करने का मौका मिलेगा रखनात्राव ने क्या किया वो उनकी इच्छा को पूरी भी कर दिया सूरत की संदी कर रहा है सबसे पहले जाकि कौन रखनात्राव 1775 में सूरत की संदी करता है और सूरत संदी के अनुसार बात ये तैव हुई रखनात्राव और अंग्रेजों के बीच में कि रखनात्राव को पेशवा का पद्दे दिया जाएगा पेशवा का पद्देने में क्या करना पड़ेगा अंग्रेजों को सैन सहता करने पड़ेगी बदले में क्या करेगा रखनात्राव वो सालसेट बसीन भरूच और सूरत की आय अंग्रेजों को दे देगा ये चार छेत्र सूरत की संदी ने अंग्रेजों को साल सेट दिलवा दिया बसीन छेत्र दिलवा दिया भरूच और सूरत भी दिलवा दिया अंग्रेजों को इसके बाद आरस का मैदान है आरस बोलते हैं इसको उसके मैदान में अंग्रेजा और मराठा के भी इसी में युद्ध होता है मराठे हला की पराजित हो जाते हैं लेकिन अंग्रेजों को अधिकार भी नहीं मिलता अम मराठों के हारने के बाद ही अंग्रेजों का दिकार नहीं मिलता 1778 में बिटिस्टों द्वारा मराठा के साथ फिर से युद्ध शुरू हो गया ये युद्ध जो रहा पहला आंगल मराठा युद्ध ये कई टुकड़ों में चला जो पहला टुकड़ी है पहला तो यह रहा कि इधर एक युद्ध खतम हुआ लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ अनिरडायक रहा प्रसमाले में पहला भाग दूसरा भाग जब शुरू होता 1778 में फिर से आकमर शुरू होता इसमें तेल गाउं का युद्ध होता है कि पहले वाले भाग में मराठे हार गए थे लेकिन तेल गाउं के युद्ध में जो 1778 में शुरू हुआ उसमें माराठे जीत गए 1789 में एक संदी होती है 1779 में एक संदी होती है नाम क्या है उस संदी का बढ़गाओं के संदी संदीया ध्यान में रखा कौन-कौन से संदी हो रही अभी 1775 से 82 के भी लड़े गए प्रथम आंगल माराठे युद्ध जो की एक अनावर्षक युद्ध भी था सालबाई की संदी के साथ समात हुआ इस संदी के अनुरूप क्या काम हुआ सालसेट और थाना का दुर्ग अंग्रेजों को दिया गया माधार अधितिया को पेश्वा स्विकार कर लिया गया रखुनात राव के पेश्वा नहीं बना ध्यान रखना दोनों पक्षून क्या किया है एक दूसरे के जीते हुए छित को वापस भी कर दिये भविश में ये भी बचन दे दिये कि भईया भविश में आकरमन नहीं किया जाएगा एक दूसरे पर साथ ही अंग्रेजों क्या कहा कि हम रखुनात राव का साथ छोड़ देंगे और रखुनात राव पर जो खर्च किया गया पैसा था करीब 12 लाग रुपया वो पूना दर्बार हमको दे देगा तो पूना दर्बार से 12 लाग रुपय मागे गये और साथ में रखुनात राव का साथ छोड़ने का बचन द दिया ठीक ना यहां तक कोई दिकत किसी को दूसरा ठक गए हैं कि आप लोग ठक गए हो तो थोड़ा से ब्रेक ले लो कि बुलिए चल्ड कि नाना फ्रंद्वीश की मृत्ति हो रही हो जाती है इसी बीच में और मराठा सामराज में कुछ अंशित्ता का वाता और भी फैला है अंग्रेज फ्रांसी सी भाय मतलब नेपोलियन बोनापार्ट का भाय सता रहा है इनको और जिसकी वज़ा से जो वेले जली है वो गवर्नर जनरल बनके आ जाता है 1799 में करीब आता है 1799 में आ जाता है लोड वेले जली ठीक है और अपनी ये सामराज वादी निति को बढ़ योरोप में कहीं ऐसा ना हो जाए कि निपोलियन का साथ मिल जाए किसी भारती राज्य का और हमारी छुट्टी करवा दे यहीं से वेले जली अपना अपनी नीत को बढ़ाए उन्होंने इसलिए बढ़ाया अपनी नीत को सामराज वादी नीति इसको बोलते है संधी वाली को ताकी मराठा सामराज सुरक्षत हो सके अठारा सो एक में बिट्टू की हत्या होती है बिट्टू की हत्या जिसके परड़ाम सुरूप होलकर ने पेशवा और सिंधिया की सहीवत सेना को परास्त कर दिया होलकर के भाई हैं बिट्टू जिनका नाम है ठीक है और होलकर ने पेशवा और सिंधिया की सहीवत सेना को हरा दिया जिससे पुने पर खोल करका नियांतरन स्थापित हुआ और बाजी राद दिती है जो बसीन में अंग्रेजों से सरण में थे बसीन की संदी के रूप में पेशवा ने बालाजी की सहायक संदी को विलेजली की सहायक संदी को स्विकार कर लिया बसीन की संदी हो रही है इस समय अब बसीन की संदी में अभी NCRT तो है नहीं दिखाते लिए उसका चित्रा आप देखते पूने दर्बार का बढ़िया सजा हुजा है और सर यह जो मेल आईडी नीचे दिख रही है वो आपकी है क्या नहीं हमारी नहीं क्यों जोamarी नहीं हमारी नहीं है या ठीक है बसीन में अंगरेजों से सर लिया और सरं के लेने के चक्र में क्या किया बसीन की संधी कर लिग बाजिराव दितिय ने पेशवा ने क्या किया संधी पेशवा ने बेले ज़ली के साहट सेंविकर को लिया इसके अनुसार अंग्रेजों को सूरत मिल गया बसीन की संधी कहा गई भाई यह बसीन की संधी से क्या हो गया? तो बसीन की संधी से अंग्रेजों को सूरत प्रात्थ हो गया पेशवा ने क्या किया? पेशवा द्वारा ताप्ती और नर्मदा के बीच का छेत्र अंग्रेजों को दे दिया नर्मदा ताप्ती के बीच के छेत्रभी अंगरेजों को दे दिया नर्मदा ताप्ती के वीच के छेत्र इसका मतलब है बिंध्यपरवत नर्मदा शत्पुळा ताप्ति ये वाला छेतर ठीक है इस वाले छेतर को किसको मिल गया ये अंग्रेजों को दे दिये गए बसीन की संधी के तहती मिला है ठीक भई ये बात भी याद रखी है पेशवा ने विदेशी मामला संबंदी विदेशी मामला कमपनी के अधिन कर दिया बसीन की संधी ने किया ही काम कमर तोड़ दिया पूरी तरह से मराठों की वो छेत्र ले लिया नर्मदाताप्ति के बीच का छेत्र विदेशी मामला चला गया कम्पनी के पास निजाम से चौथ लेना बंद कर दिया गया गायकवार के विरुद यूद ना करने का बचन दिया मराठों ने इसके अलावा अब क्या बचा है मराठों के पास कुछ भी ऐसा नहीं चौथ नहीं ले रहा निजामों से ठीक है निजामों से चौथ नहीं लेगा गायकवार के विरुद दियूद नहीं करना है विदेशी मामला कम्पनी को देही दिया गया है साथ ही साथ नर्मदा और ताप्ती के बीच के छित को मराठों के क्या नम अंग्रेजों के हवाले भी कर दिया गया है मतलब साफ है कि बसीन की संधी ने अंग्रेजों के लिए जो सही एक महत्मुर्द सावित हुई थी उसने मराठा संग को ही तोड़ दिया था मराठा संग को मराठा संग की कमर तोड़ दी इसमे इस बसीन की संधी ने पेशवा ही अब मराठा संग का अध्यक्ष अभी भी पेशवा ही है लेकिन उसके पाद खुछ है नहीं अब पेश्वा अध्यक्ष बन कर रहे गया है संग का अध्यक्ष है लेकिन मराठा संग के जो अधिनस्त राज्ज है वो अंग्रेजों के अधिन हो गए है अंग्रेजों की सहायक सेना मैसूर लखनो हैदराबाद में तो पहले से मौझूद थी अब मराठा छेतर में भी मिलख पूना में भी नियुक्ष कर दीगे सहायक सेना इसमें मराठों को हैदराबाद गायक वार के बिल्ग यूद्ध ना करने की नीती अपनाई गई थी मराठों ने अपना लिए थी इसी बसीन की संदी के तैर और अधिनस्त जो छेतर थे कंपनी के अधिन कर दिये गए थे इस प्रकार से ये संदी मराठों के लिए अपमान जनक संदी थी हो सकता है कंधे पे तलवार रखी बोली गई हो कि संदी करो ने तो गर्दन ओड़ जाएगी ऐसा भी हो सकता है दूसरा अंगल मराठा युद के दवरान ही भोसले सिंदिया पेशवा ने अंग्रेजियों के बिद्ध युद्ध कर दिया संदी थोड़ी समय के लिए रही उस संदी की सातों को यह लोग भूल गए यह आक्रमन कर दिये तीनों लोग मिलके भोसले सिंदिया पेशवा तीनों लोग अंग्रेजिकला परड़ाम क्या हुआ भोसले सिंदिया और होलकर के साथ तीन अलग-अलग संदिया हो गई 1803 में देव गाउं की संदि हुई भोसले परिवार के साथ कटक और वर्धा का पश्मी भाग अंग्रेजों को प्राप्थ हो गया देव गाउं की संदि के तै आपको यादर होने चाहिए यह बाद 1803 में ही सुर्जी अर्जन गाउं की संदि होती है सिंदिया के साथ जो के गंगा यमुना का दवाब वाला भाग एहमद नगर का दुर्ग भरूच और गोदावरी का छित अंग्रेजों को दे दिया गया फिर 1805 में होती राजपुर घाट की संदि किसके साथ भोलकर के साथ चंबल का उत्तरी भाग बंदेल खंड अंग्रेजों को मिल गया अब क्या होगा मतलब इस युद्ध ने मराठा सक्ति का अंत तो नहीं किया था यह बास सही है दूसरे आंग्ल मराठा युद्ध ने मराठों की सक्ति का अंत तो नहीं किया लेकिन मराठों को कहीं का छोड़ा भी नहीं दूसरे आंग्ल मराठा युद्ध जो बसीन की संधी से शुरू हुआ और राजपुर घाट की संधी के साथ समाथ हो रहा है तीसरा आंगलमर अठा युद्ध अठार सत्रा अठारा में लड़ा गया बेले जली के बाद अब देखो इस समय सत्रा अठारा का समय है मतलब वर्रन हेस्टिंस आएंगे वर्रन हेस्टिंस तीसरा आगलमर अठा युद्ध था न वो सिर्फ एक बहाना था हकीकत तो यह थी यह समात करना चाहते थे यह जन जाती है उनको पिंडारीयों का दमन चाहते थे लोग पिंडारी कोन थे पिंडारी वो लोग थे कि आते थे पहाड से उतर के आक्रमर कर देते थे हमला बोलकर लूट पाठ करके भाग जाते थे उसी पहाड़ी में फिल भाग जाते थे वह बड़े निपूर थे इसमें जो कौन सा लड़ाई होता था च्छापा मार वाला यह गोरिला यह बड़े निपूर थे पंडारी आपने मूवी एक देखे होगी वीर मूवी आई थी सलमान खान सहिल खान मिथुन दादा उसमें थे सब लोग ऐसे एक्टर्स थे उनवी आपने देखे होगी प्षिला दिले जली के बाद लॉड हैस्टिंग्स आया अंग्रेजों की और हस्तक्षेप और तठस्थता की नीति का पालन किया लॉर्ड हैस्टिंग्स है वारन नहीं लेकिन व्रन हैस्टिंग्स ने भारत में अंगरेजों की स्रेश्टा को इस्थाप्टके करने के चेतरियत शक्तिंग्स की दम्नात्मक कारवाई शूरूरी है मैं 0 Schools दें continues कि देले जली के बाध से लेके स्रेश्टा के आने तक अंगरेजों की औहस्त कर द्रिक Studios हुआ लेकिन वारेन हेस्टिंस ने भारत में अंगरेजों किस रेष्टा को सिध्ध करने के लिए अच्छाइब पहले वाला मामलत कि नहीं पहाद का यह ठीक है इसके आने तकि की बाती यहां पिर वारन नहीं लाड हेस्टिंस है ठीक है यह गलती होग वारे मारे तो वह इसी क्रम में पिंडारियों की दमन के लिए एक अभियान चलाया गया जिससे मराठों मराठों के प्रभुत्त को चुनोती मिली और दोनों ही पक्ष के लिए युद्ध जरूरी हो गया था और अठा संदी वाली ग्वालियर मंसौर की संदी होती है पुने ग्वालियर और मंसौर की संदी होती है उसमें क्या हुआ इन संदियों की अनुसार सिंधिया ने पिंडारियों के दमन में अंग्रेजों का सास देने और चंबल नदी के दक्षण पस्चिम राज से अपना अधिकार समाप्त करने का वचन दे दिया किसने सिंधिया ने ऐसा कर दिया पहली बात सबसे पहले तो फिर पेशवा ने क्या किया मराठों की प्रधानता को त्याग दिया किसने पेशवा ने पेशवा ने मराठों की प्रधानता को त्याग दिया हलाकि उप्रोक्त संधियों के बावजूद भी पेशवा, भोसले, हुलकरने, अंग्रेजों के ब्रत धियुद की घोष्णा की तत पस्चात तीसरा आनुमराठा युद भी शुरू हुआ जिसमें बिट्चिस्टों अंग्रेजों की विजे इस युद में परजित होकर पेशवा बाजिराव भी आत्म समन्पन कर दिया, जिसके बाद पेशवा का पस्समाप्त हो गया, पेशवा राज को अंग्रेजी सामराज में मिला भी लिया गया, चार लाख वार्षिक प्रंसन देकर पेशुवा को बिठूर में रहने की आग्या दी गई जहां पर बाजी राव सकंड की मृत्यु हुई अठारा सु तिर पंदे इसके लाबा सीता बर्डी सीता बर्डी में भुशले महिदपुर में होलकर भी पराज थे परड़ाम निकला अंग्रेजों की सर्वोच सत्ता इस्थाप्त हो चुकी थी तीसरा आंग मराठा युद्ध के साथ मतलब प्लासी युद्ध से शुरू होकर अंग्रेजों की सत्ता मराठा सामराज के समाप्त होने तक होने के साथ ही अंग्रेजों की सर्वोच सत्ता की इस्थाप्न हो गई थी लंबा चौड़ दौर है 1757 से 1817 तक का मामला 18 तक का मामला है सारी इस बीच में देखो प्रश्ण कई सारे बन सकते हैं पीटी में भी बन सकते हैं मैंस में भी बन सकते हैं थोड़ा सा आप लोग मेंस के लिए भी प्रश्ण तयार रखता करो थोड़े लिखा करो अगर पढ़ते तो है ना लिखता है लिखा करो थोड़ा लोग मजा आएगा नहीं लिखोगे तो गड़ड़ा जाओगे भाई सब को बता दे रहे हैं आम घास सही गलच जो समझ में आ अपने लिए हमको कुछ देने वालों पई है नहीं तुम लोग ठीक है अपको देने दे भी नहीं पाओगे तुम लोग को माराठों की असफलता का कारण क्या था कि माराठों की परमपरागत यूद दिनीती को त्याग कर पैदल सेना और फंपरागत यूद दिनीती को त्याग कर पैदल सेना तो फाने पर अधिक बल देना था ठीक है परंपरागरी दिनीती उन्होंने त्याग दी थी कौन सी वही वाली जो शुरुवात में लड़ते थे कौन से था वो छापमार वाला युद्ध जो था उसको क्या बोलते हैं नाम भूत भूते हैं बार-बार उसका गुरिल लवार गुर्सवार से सेना की इन्होंने आ सफलता था दूसरा नाना फढ़न वीस महादजी सिंधिया माधवराव की तरह योग नेत्रत दोबारा नहीं मिले मराठा को तीसरा अंग्रेजों ने युद्ध से पहले कई सारी छेत्रिय शक्तियों को अपना मित्र बना लेते थे और फिर शक्त्रु को अकेला कर देते थे चौथा माराठों की कमजोर नौसाइनिक शक्ति पाने में बड़े मजबूत थे बिटिश चौथा और सरदेश मुखी नीती जो थी वो क्या की माराठों के साथ जो पड़ोसी राजों के संबंध थे न वो बड़े कटू हो चुके थे ठीक है कट्तों से भर गया थे इसलिए उनको साहयों भी किसी नहीं मिला माराठे बल पूर्वत एकत्रित कीगे धन राशी पर निर्वरते इनके पास कोई इस्थाई प्रावधान नहीं था अब यह इस्थी बिगड़ जाएगे तो क्या होगा भी यह कहां से कठ्ठा करोगे लूट पार कहां से मचाओगे फिरहना उसके बाद इनकी बीच में एक सबसे बड़ी समस्य आई वो दर्बार में जो सड्यंत रच्च जाने लग गए आंत्रिक मराठा संग इन्हों ने भी क्या किया मराठा राज को कमजूर ही कर दिया इस नीति से नीज़ी सार्थ को बढ़ावा मिल ळा था इस वज़ह से मराठा संग कमजूर होका शला गया इस यह कूछ कारंड रहे हैं जिसमें MARgroup प्राजित दीम प्रश्ण भी हैं विलेजली की विस्तारवादी नीती ने भारत से अंग्रेजी प्रभुसत्ता को मजबूती प्रदान की इस परश्ट कीजिए लॉर्ड हेस्टिंग्स ने समराजवादी नीती का अनुसराण करते चेत्रे शर्टी के रूप में मराठा संगल को समार्थ कर दिया कि मराठो में आंतरिक संगर शर्थि मराठा सक्ति को समयब्त करने में मराठो कि अ करमकारणों का वर्डंब करें कितसे कुछ प्रसंद को ढूँए गये इसमें हैं ऊज लिख सकते हैं कोई पर श्रण All kind